Hello everyone, welcome to recipes by Farida. आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल अलग तरीके का नया सा नाश्ता, जिसे आप पालक पनीर बॉम्ब्स भी बोला सकते हो। तो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले एक बोल में एक बोल मैदा, नमक स्वाद अनुसार, one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda, दो चम्मच तेल और दो चम्मच दही ऐड करके मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके सॉफ्ट सा आटा गूंद लेंगे। और इस तरह से कोई भी परात या फिर किचन टेबल पे इसे हमें तीन से चार मिनट तक मसल लेना है। थोड़ा सा तेल ऐड करके इसे ढक के आधे घंटे के लिए रख देंगे। स्टफिंग बनाने के लिए कढ़ाई में तेल ऐड कर लेंगे। जीरा और बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करके उसे ट्रांसपेरेंट होने तक कुक कर लेंगे। ग्रीन गार्लिक और बारीक कटा हुआ पालक ऐड कर लेंगे। पालक को मैंने अच्छे से वॉश करके कट कर लिया है और इसे सोते कर लेंगे। यह हमारा पालक अच्छे से सोते हो गया है। एक बोल पनीर ऐड कर लेंगे। पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो इसके छोटे छोटे क्यूब्स में टुकड़े भी कर सकते हो। आप मेरी चैनल पे नए हो और आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। मसाला कर लेते हैं। नमक स्वाद अनुसार, धनिया जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करके मिक्स कर लेंगे। ये एक ऐसी रेसिपी है जो घर में छोटे हो या बड़े हर किसी को पसंद आने वाली है और आप इसे लंच या फिर डिनर में बना सकते हो और आप लंच बॉक्स या टिफ़िन बॉक्स में भी इसको बना के दे सकते हो। बॉइल्ड कॉर्न ऐड करके मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ अंदर भी थोड़ा सा चीज़ ऐड कर सकते हो। मैंने अंदर स्टफिंग में चीज़ ऐड नहीं किया है। ये जो हमने आटा गूंद के रेस्ट पे रखा था उसे ले लेते हैं। मीडियम साइज़ का गोला ले लेंगे। थोड़ी सी कलौंजी और बारीक कटा हुआ धनिया ले लेंगे और इस तरह से आटे में स्टिक कर लेंगे। इससे इसका लुक भी काफ़ी अच्छा आता है और स्वाद भी। इस तरह से दबा लेंगे ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए। जो हमने स्टफिंग प्रिपेयर किया था वो इसमें फिल कर लेंगे।
ऊपर से चीज़ ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे मोज़रेला चीज़ लिया है। आप मोज़रेला ले सकते हो या प्रोसेस चीज़ भी ले सकते हो। आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हो और इसे अच्छे से सील कर लेंगे। आप चाहे तो थोड़ा सा पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर हमें एकदम अच्छे से इसको सील करना है, क्योंकि अगर वो अच्छे से सील नहीं होगा तो जब हम कुक करेंगे तो चीज़ हमारा मेल्ट होके बाहर आ जाएगा। देखिए इस तरह से हमें सारे Naan bombs प्रिपेयर कर लेने हैं। नॉन स्टिक तवा हमारा गर्म हो गया है, इसमें इस हमारे Naan bombs को ऐड कर लेंगे। साइड में थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर लेंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा स्प्रिंकल नहीं करना है। और लीड लगा के बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे कुक कर लेंगे। यह हमारे Naan bombs एक तरफ से अच्छे से कुक हो गए हैं। इसे फ्लिप कर लेते हैं। देखिए कितना अच्छा सा प्यारा सा कलर आ गया है। अब इसको टर्न करके दूसरी तरफ से भी कुक कर लेंगे। लीड लगा लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे कुक कर लेंगे। ये देखिए हमारे Naan bombs दोनों तरफ से अच्छे से कुक हो गए हैं। आप चाहे तो इसके ऊपर बटर या फिर घी भी लगा सकते हो। आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना। तो आप इस नई हेल्दी और tasty recipe को घर पे ज़रूर से ट्राई करना। बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और आप इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप मैदे की जगह पे व्हीट फ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ, रेसिपी अच्छी लगी हो तो फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।